हलो गाइज, कैसे हैं आप सब? मुझे एक अफ़े से, फीवर था, वाइरल फीवर था, कौर्ट था बहुत जादा, मेरे बालों की बिल्कुल केर नहीं उपाई, बैंक बजी हुई हो मेरे बालों की, अब एसे बालों मेरे रहने का बिल्कुल मन नी कर रहा, कर लें तो पीज उसे इग्णोर कीजिए इस ट्रिक के बहुत सारे फायदे हैं बाइस की शाहिनी स्मूथ हो जाएंगे और इस ट्रिक के में करना कैसे मेरे साथ क्योंकि आगे में बताऊंगे इसे बनाने के लिए मैंने लिया है शैंपू जिस भी ब्राइंट का शैंपू यूज करते हूं वह आप ले लीजिए इसमें मैं अच्छी तरह मिलाना है जब तक शुगर मिक्स ना हो जाए शैंपू में शुगर एड़ क में फॉलो कर सकते हैं अच्छी तरह मिलाने के बार हम इसमें एड़ करेंगे थोड़ा सा पानी थोड़ा सा पानी एड़ करना है हमें ज्यादा पानी एड़ नहीं करना है आपके पास यदि टाइम नहीं है अपनी हेर की ज्यादा कियर करने का हेर मास्ट लगाने का तो आप के लिए ट्रिक बहुत अच्छी है यह हमारे बालों को अग्दम सिल्की बना देगी अभी मैं आपको इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगी मेरे बालों पर इसका क्या रिजल्ट रहा अच्छी तरह मिला लीजे शुगर एड़ करके शैंपू में जबने बालों में लगाते हैं क इसका हमें पेश्ट बना लेने अपने बालों की लैंड के अजाब से इससे मारे बाले एक बार में सिल्की शाहिनी हो जाते हैं इसका यह यूज करते तो और भी फाहिदें में देखने को मिलते हैं जो मैं आपको आगे वीडियों बताऊंगी पहले में ना कर आओंगी फिर इसका हे, बता टाब मुझे बहुत स्मूथ और सिल्की नजेघ रहे क bubbling चम्मा चेंवेल मिलगा कर जब शेंबूर हम मिलाते हमने बालों में लगाते हैं बहुत सारे फाइदे द्थिन इमसके रुपि डियर्री में लगाते हैं इसके लिए स्केल्पी डाइरी सकिन सेसे वह को जब आपकी प्रवलामे तो चीनी तो कि अपनी बालों के लिगाते हैं वह प्लाओं दूर होती है बहुत सब्सक्राइब को मिलते हैं ज्यादा कुछ करना नहीं होता केवल ना पर समय तुछ जब आपनी बालों दोए शेंपू बालों के बालों के बहुत फाहिदे मंद धर एक बार इसे क्राइब जरूर कीजिए आप खुद दिखेंगे इस बार में आपके बाल कितने स्मूथ सिल्की हो गये हैं शाहिन आगे बालो पर आप इसे क्राइब कीजिए फिर इसके जरूर शेयर कीजिएगा जिससे मुझे मोटिवेशन मिलता अच्छी वीडियो बनाने का वीडियो पसंदा है तो लाइक कर दिजिए अपने फ्रेंज़ा शेयर भी कर दिजिएगा मिलती और अगली वीडियो में तब तक के लिए बाय टेक क्यार